Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए, हमने दिसंबर और जनवरी के जो मंथली Current Affairs के जितने भी कंप्लीट क्वेश्चन बनते थे, हम दो वीडियो में अभी तक कवर करा चुके हैं, स्पेशली फॉर SSC CHSL student, क्योंकि हमको जैसे ही पता चला कि मार्च के में जो पेपर सेट हुए थे उसी के अकॉर्डिंग अभी भी पेपर उसी अकॉर्डिंग आ रहा है, तो हमने देखिए तुरंत आपको दिसंबर जनवरी के Current Affairs कवर करा दिए थे। साथ ही साथ February के भी, और बताएं आपको पीछे भी देखो Current Affairs आ रहा है, ऐसा मैं झूठ नहीं बोलूँगा जो मैंने कवर नहीं भी कराया। देखिए अक्टूबर से भी क्वेश्चन बन रहे हैं, सितंबर से भी बन रहे हैं, ठीक है, और मैं नवंबर के तो अभी बहुत कम ही क्वेश्चन देखने को मिले हैं, लेकिन दिसंबर से मोस्टली देखिए क्वेश्चन आ रहे थे, इसलिए मैंने लेटेस्ट तुरंत उसको दिसंबर कवर करा दिया था। जनवरी के क्वेश्चन आ रहे थे तो जनवरी भी कवर करा दिया था। और आप लोगों ने बोला था सर कि February के भी बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं, तो देखिए मैं आज February के पूरा जितने भी कंप्लीट क्वेश्चन है, Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो सब यहाँ पे आज मैं कवर करा दूंगा, वो भी मिनिमम टाइम में, जितने भी मिनिमम टाइम में हो सकता है तुरंत करा दूंगा, ठीक है। तो देखो बाकी जिन्होंने जनवरी और दिसंबर की वीडियोस ना देखी हो तो आप लोग देख लेना, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगा, ठीक है, आई कार्ड में भी उसकी लिंक लगा दूंगा, जहां से भी आपको सुटेबल लगे आप उसको वॉच जरूर कर लेना। बाकी देखिए मेरा एग्जाम भी था, मेरा एग्जाम था 13 October 2020 को थर्ड शिफ्ट में, ठीक है। तो जो थर्ड शिफ्ट का जो मेरा खुद का एग्जाम था उसकी मैंने पूरी एनालिसिस, यहाँ तक कि रीजनिंग और मैथ के क्वेश्चंस, जीएस के क्वेश्चंस, इंग्लिश के भी जितने क्वेश्चंस मेरे को याद थे, मैंने फुल डिटेल में एनालिसिस वहां करवाया है। तो आप लोग जो लोग भी पहली बार पेपर देने जा रहे हो तो आप लोग प्लीज ये वाला वीडियो जरूर देखना, जिससे आपको काफी आइडिया लग जाएगा कि पेपर किस अकॉर्डिंग आ रहा है, ठीक है। क्योंकि रीजनिंग में भी दो चार क्वेश्चन ऐसे हैं जो बहुत डिफरेंट लॉजिक के आ रहे हैं। बाकी को मैं 25 में 20 क्वेश्चन तो आराम से हो जाएंगे, वो सबसे हो जाएंगे, लेकिन जो 5 क्वेश्चन बच रहे हैं, गेम तो उसी का है ना भाई। ऐसा थोड़ा ना है कि केवल एवरेज मार्किंग लेके बैठ जाना, अपन को और आगे बढ़ना है। तो 25 में 25 अटेम्प्ट करने का पूरा ट्राई करना है। तो ये वाला वीडियो जरूर देखना, उसमें मैंने बताया है कौन कौन से क्वेश्चन किस लॉजिक से पूछे गए थे वहां, ठीक है। तो चलो देखो आज का वीडियो अब शुरू करते हैं बिना देर किए हुए। देर करने से पहले एक चीज और बता दूं कि आप लोग को कहीं मुझसे कनेक्ट होना है, डायरेक्ट बातचीत करनी है, तो मेरा देखो इंस्टाग्राम पे पेज है Competitive World 2020 नाम से, ठीक है। इसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देता हूं, तो आप लोग वहां पे भी मेरे को फॉलो कर सकते हो। और आपकी कोई भी क्वेरी हो आप कमेंट कर सकते हो, या तो यहाँ इस आईडी में जाके डायरेक्ट मैसेज भी कर सकते हो। ऑलमोस्ट मैं किसी का भी मैसेज छोड़ता नहीं हूँ, सबका ही रिप्लाई करता हूँ, ठीक है। चलो फर्स्ट क्वेश्चन से आज स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन सोफिया कैनिन ने स्पेन की गार्बाइन मुकुरुजा को हराकर ऑस्ट्रेलियाई ओपन का महिला एकल का खिताब जीता है। तो सोफिया कैनिन किस देश की है? तो देखिए ये यूएस की है, ठीक है। ऑस्ट्रेलियाई ओपन किसने जीता है? सोफिया कैनिन ने जीता है, ये यूएस की टेनिस खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोवाक जोकोविक ने ऑस्ट्रेलिया के डोमिनिक थियम को हराकर ऑस्ट्रेलियन ओपन का पुरुष एकल खिताब जीता है। तो पूछा गया है कि नोवाक जोकोविक किस देश के खिलाड़ी हैं? तो ये सर्बिया के हैं। ये B option, B second number option बिल्कुल सही हो जाएगा। तो आपको साथ ही साथ ये भी ध्यान रखना है कि ऑस्ट्रेलियाई ओपन मेंस किसने जीता है? नोवाक जोकोविक। और वीमेंस वाला किसने जीता है? ये जीता है सोफिया केनिन। तो ये भी क्वेश्चन दोनों बन सकते हैं, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो रूबी गुला फ्लेम थ्रोटेड बुलबुल का अनावरण राष्ट्रीय खेलों के 36वें संस्करण के आधिकारिक शुभंकर के रूप में किया गया है। कौन सा राज्य इस आयोजन की मेजबानी कर रहा है? तो पूछा गया है कि राष्ट्रीय खेल जो है उसका जो 36वां संस्करण है इसका शुभारंभ कहाँ पे हुआ है? तो इसका शुभारंभ देखिए गोवा में हुआ है। और कहीं पूछ लिया जाए इसका मस्कट, जिसे शुभंकर बोलते हैं, कि इन खेलों का शुभंकर या संस्करण का शुभंकर किसे रखा गया है, तो वो रखा गया है, ये देखिए स्टार्ट रूबी गुला फ्लेम थ्रोटेड बुलबुल, ठीक है, ये इसका मस्कट रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा दिन विश्व आर्द्र भूमि दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये 2 फरवरी मनाया जाता है। किसने हरियाणा के सूरजकुंड में 34वें सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेले का उद्घाटन किया है? तो ये प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने किया है। और ये जो मेला है ये फरीदाबाद हरियाणा में लगता है, ठीक है, हर साल लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन के बाहर कोरोना वायरस की मौत किस देश में हुई थी? तो ये हुई थी फिलीपींस में, ठीक है, फिलीपींस इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Indian navy ship is providing humanitarian assistance and disaster relief at Madagascar under operation Vanilla? तो ये था INS Airavat. INS Airavat operation Vanilla के लिए मेडागास्कर गया हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which city Ekushey book fair has been inaugurated? तो ये बांग्लादेश की राजधानी। नेक्स्ट है, किस शहर में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने कौशल विकास केंद्र स्किल डेवलपमेंट सेंटर की उद्घाटन किया है? तो ये किया है हुबली। हुबली कहाँ पे है? पड़ता है कर्नाटक में। कर्नाटक हुबली स्टेशन सबसे बड़ा बनने जा रहा है, ये भी आप लोग ने पढ़ा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के साथ भारत ने अडू पर्यटन क्षेत्र की स्थापना के लिए 5 समझौते ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये मालदीव के साथ भारत ने किए हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुषार कांजीलाल का हाल ही में निधन हो गया है, वह कौन थे? तो वो एक लेखक थे। तो देखिए February के अकॉर्डिंग है, तो हाल ही का मतलब यहाँ पे उसी टाइम February के अकॉर्डिंग है, ठीक है। Next question, who has become first deaf person to row across Atlantic Ocean? तो कौन सा अंतरराष्ट्रीय सॉरी कौन अटलांटिक महासागर पार करने वाला पहले बधिर व्यक्ति बन गए हैं, ठीक है। तो ये बने हैं M O Brien. Next question है, किस देश ने सभी प्रकार के व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरणों के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया है, जिसमें कपड़े, मास्क शामिल है, जो लोगों को वायु जनित कणों से बचाने के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं? तो ये अपने इंडिया, भारत देश ने उस टाइम किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विवार्षिक मेगा रक्षा प्रदर्शनी डेफ एक्सपो का कौन सा संस्करण लखनऊ में आयोजित किया गया है? तो ये ग्यारहवां संस्करण था। कहां पे आयोजित हुआ है? लखनऊ में, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस शहर में कला उत्सव काला घोड़ा आयोजित किया जाता है? तो ये मुंबई में हर साल आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकार ने देश में कोरोना संक्रमण के प्रसार को रोकने के लिए एक टास्क फोर्स का गठन किया है, उस टास्क फोर्स सदस्य कौन है? तो इसमें से आपको बताना था। तो ये उपरोक्त सभी जितने भी हैं, हर्षवर्धन जी हैं, एस जयशंकर हैं, जी किशन रेड्डी हैं और हरदीप सिंह पुरी हैं, इन सभी लोगों का एक ये संगठन था, ये सभी उसके सदस्य हैं। तो ये उपरोक्त सभी इसका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। इस राज्य नोवेल कोरोना वायरस महामारी को राज्य आपदा घोषित किया है? तो ये केरल ने घोषित किया था, क्योंकि सबसे पहला केस जो इंडिया में निकला था वो केरल में ही निकला था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, M Narayan Reddy has passed away recently, he was the politician. Next question, which day is observed as world cancer day? Most important, ये होता है फोर फरवरी को, ये तो याद भी है, चार फरवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा शहर अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म अकेडमी पुरस्कार के इक्कीसवें संस्करण की मेजबानी करेगा? तो ये करेगा भोपाल और इंदौर, इंदौर दोनों, लेकिन ये कोरोना के कारण इनको अभी पोस्टपोन कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के कार्यान्वयन के लिए प्रथम स्थान हासिल किया? तो मध्य प्रदेश ने। कौन सा देश राष्ट्रमंडल का चौवनवा सदस्य बन गया है? मालदीव बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस के राष्ट्रीय किशोर कुमार सम्मान से सम्मानित किया जाएगा? तो ये सम्मानित किया जाएगा वहीदा रहमान जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे कनाडा में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? अजय बिसारिया जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में भारत और दक्षिण कोरिया के बीच मंत्री स्तरीय राष्ट्रीय मंत्री इच्छा वार्ता आयोजित की गई है? तो ये हुई है नई दिल्ली में। किस राज्य सरकार ने जन सेवा योजना शुरू की है? तो ये कर्नाटक ने शुरू की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेशिया की सरकार के बीच साझेदारी में विदेश मंत्रालय समुद्री सुरक्षा सहयोग पर चौथे पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन आयोजित करेगा? तो ये चेन्नई करेगा। नेक्स्ट है, राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल प्रमाण पत्र को किस शहर को समर्पित किया है? तो ये जयपुर, जो राजस्थान की कैपिटल है, जयपुर को किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीआईजी DICGC has increased the insurance coverage for depositors in all insured banks to 5 lakhs. Where is the headquarter of DICGC? तो ये हेडक्वार्टर अपना मुंबई में है और कितने तक का कवरेज बढ़ा दिया है? 5 लाख रुपए तक का कवरेज बढ़ा दिया है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, जिसे भेल भी बोलते हैं, BHEL, भेल के विनिवेश से इनकार कर दिया है, तो सीएमडी कौन है? तो सीएमडी भेल के हैं नलिन सिंघल जी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिन भारतीय तटरक्षक तटरक्षक ने अपना 44वां स्थापना दिवस मनाया? तो को अपना भारतीय तटरक्षक ने अपना 44वां स्थापना दिवस मनाया। किस देश ने टिड्डों के चलते राष्ट्रीय आपातकाल घोषित कर दिया है? तो ये सोमालिया ने किया था। भारतीय नौसेना ने एक तटीय सुरक्षा अभ्यास किया, अभ्यास का नाम क्या रखा गया था? मतला अभियान। नौसेना ने किया था तटीय सुरक्षा अभियान, उसका नाम था मतला अभियान। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंह का हाल ही में निधन हो गया है, वह कौन थे? वह एक उड़ीसा कवि थी, ओडिसी कवि थी, कवि थे, कवि थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने केनरा बैंक के प्रबंधक, प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में पदभार संभाला है? तो ये एल वी प्रभाकर जी ने इसका कार्यभार संभाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been chosen as the central banker of the year for the Asia Pacific region by the Banker magazine? तो ये अपने जो आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, इन्हीं को चुना गया है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगे आने वाली शिफ्ट में किसी एक शिफ्ट में क्वेश्चन दिख सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसे इराक के नए प्रधानमंत्री के रूप में नामित किया गया है? तो ये मोहम्मद अल्लावी जी को नामित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as a member of advisory commission on Asian Americans and Pacific Islanders by US president Donald Trump? तो ये अभी अपॉइंट हुए हैं प्रेम परमेश्वरन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिन महिला जननांग विकृति के विरुद्ध शून्य सहनशीलता के अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 6 फरवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय सी फूड शो के 22वें संस्करण का आयोजन किया गया है? तो ये किया गया है कोच्चि, केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कोल इंडिया लिमिटेड के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया है? तो ये प्रमोद अग्रवाल जी ने कोल इंडिया लिमिटेड के न्यू सीईओ, अध्यक्ष मतलब chairman and managing director MD के रूप में कार्यभार संभाला है। किसको para Olympic committee of India के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो ये चुनी गई है दीपा मलिक। भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट, किसी एक शिफ्ट में आने वाला क्वेश्चन है ये। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट, तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट का प्रमुख कौन होगा? तो देखिए स्टार्टिंग में जब February में जब मांग उठी थी तो के पराशरन जी जो मतलब एडवोकेट थे उनको बनाने के लिए था, लेकिन बाद में ही कुछ दिन के बाद ही जो नृत्य गोपाल दास जी थे, नृत्य गोपाल दास जी, ठीक है, उनको बना दिया गया था। तो आप लोग को दोनों नाम याद रखना है। सबसे पहले स्टार्टिंग में के पराशरन जी को मांग उठी थी मनाने की, तो उस टाइम तक ये क्वेश्चन था। फिर नेक्स्ट बन गए थे नृत्य गोपाल दास जी, ठीक है। और कहीं ये देखिए एक क्वेश्चन और भी, मंदिर की जो समिति बनी थी, ठीक है, मंदिर की जो समिति बनी थी, बनाने वाली जो समिति थी, उसके जो चेयरमैन बनाए गए थे उस टाइम, वो बनाए गए थे नृपेंद्र मिश्रा जी, नृपेंद्र मिश्रा, ठीक है। तो आपको इनका नाम भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, union cabinet has given its in principle approval for setting up a major port state. तो ये महाराष्ट्र की बात हुई है। Which state government police has started WhatsApp helpline for women? तो ये उत्तराखंड गवर्नमेंट ने शुरू किया था, उत्तराखंड गवर्नमेंट ने शुरू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में एक सम्मक्का सरलाम्मा जात्रा उत्सव मनाया गया? तो देखिए ये जितने भी यात्रा से रिलेटेड होते हैं ना, एक और भी होता है, मेरे को देखिए ठीक से याद नहीं आ रहा है, यात्रा करके उसमें भी होता है। तो ये देखिए तेलंगाना में ही होते हैं, ठीक है। तो इससे आप थोड़ा कनेक्ट करके टिक तो एटलीस्ट लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। नेक्स्ट है, कौन टोक्यो ओलंपिक के लिए भारत के सद्भावना राजदूत होंगे? तो ये सौरभ गांगुली जी को चुना गया था। जसवंत सिंह कंवल का हाल ही में निधन हो गया है, वह कौन थे? तो एक ये पंजाबी लेखक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रीलंका के प्रधानमंत्री का क्या नाम है जो यात्रा पर नई दिल्ली आए हैं? मतलब बेसिकली के श्रीलंका के प्रधानमंत्री कौन है? तो ये महिंद्रा राजपक्षे हैं। और कहीं बात हो प्रेसिडेंट की, मतलब राष्ट्रपति की, तो ये इन्हीं के भाई हैं गोताबाया राजपक्षे, वो हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के कुष्ठ रोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये हैं देखिए एन एस धर्मशक्तु और लेप्रोसी कुष्ठ मिशन, मतलब लेप्रोसी मिशन ट्रस्ट, इन दोनों ही लोग को यह पुरस्कार दिया गया है, अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रा, राखी हल्दर किस खेल से संबंधित है? तो ये भारोत्तोलक है। ये भी देखिए, अब देखिए किसी ना किसी क्या हर एक शिफ्ट में किसी भी एक खिलाड़ी का नाम देखिए पूछ रहा है कि ये किस खेल से संबंधित है, तो ये क्वेश्चन भी उसी से रिलेटेड है। तो आप लोग को राखी हल्दर जी का नाम याद रखना है कि ये भारोत्तोलक है, वेट लिफ्टर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो इस शहर में पहला भारत अफ्रीका रक्षा सम्मेलन आयोजित किया गया था, तो ये लखनऊ में हुआ है। H A L Hindustan Aeronautics Limited ने यूवी को विकसित करने के लिए एल्बिट सिस्टम के साथ समझौता किया है। एल्बिट सिस्टम किस देश का एक फर्म है? तो ये एक ये इजरायली फर्म है, ठीक है, इजराइल की कंपनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगरतला से बांग्लादेश में अखौरा के बीच बहुप्रतीक्षित रेलवे लाइन सितंबर किस सन तक पूरी हो जाएगी? तो सितंबर 2021 तक ये लाइन पूरी होने की उम्मीद जताई जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छठी द्विमासिक मौद्रिक नीति वक्तव्य 2019-20 के अनुसार वर्तमान रेपो रेट क्या है? तो भाई 5.15 है, ठीक है, उस टाइम के अकॉर्डिंग अभी भी इतनी ही चल रही है। मैंने आपको पिछली वीडियो जब जनवरी की थी उसमें भी जब रेपो रेट की बात आई, सॉरी इसमें एलएसआर की बात आई थी, तो मैंने आपको बताया था कि भाई कि, किसी भी गूगल की साइट में मत जाना, ठीक है। आप गूगल में डालोगे वर्तमान में कि एलएसआर कितना है, वो कुछ भी दिखा देगा, 19 पॉइंट समथिंग या कुछ भी दिखा देगा, ठीक है। भाई किसी जाना, अपनी जो ऑथेंटिक साइट है आरबीआई की, डाल देना आरबीआई रेट्स या रेटसियो, कुछ भी डाल देना, ठीक है। आरबीआई की जो ऑफिशियल साइट होगी www.rbi.org, उसी में जाना, अंदर क्लिक करना और अंदर देखना एक जगह लिखा होगा आरबीआई रेट्स, उस पोर्शन बस एक बार आप टच करोगे पूरे जितने भी रेट्स होते हैं, reverse repo rate, repo rate, LSR, bank rate, सब कुछ वहां मिल जाएगा। तो केवल इसी साइट से जाके हमेशा डेटा उठाना, बाकी किसी भी साइट में विश्वास मत करना इन सब चीजों में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो कौन क्रिकेट एसोसिएशन बंगाल के सबसे कम उम्र के अध्यक्ष बन गए हैं? तो ये बने हैं अभिषेक जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने नोवेल कोरोना वायरस से लड़ने के लिए दान में कितने अमेरिकी डॉलर का आह्वान किया है? तो ये किया है 675 मिलियन डॉलर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किर्क डगलस का हाल ही में निधन हो गया है, वह कौन थे? तो वह एक एक्टर थे। किस राज्य की विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष और मौजूदा विधायक प्रणव गोगोई का हाल ही में निधन हो गया है? तो ये असम के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में रवि रविशंकर प्रसाद ने बीएसएनएल, एफटीटीएच और वाईफाई सेवा का उद्घाटन किया है? तो ये देहरादून उत्तराखंड में किया गया है। किस देश ने संयुक्त राष्ट्र में अपने वर्तमान दूत कॉरेन पियर्स को अमेरिका में अपना नया मतलब अगला राजदूत नियुक्त किया है? तो ये ब्रिटेन ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसको सबरीमाला मंदिर में के आभूषणों की एक सूची और मूल्यांकन रिपोर्ट तैयार करने के लिए नियुक्त किया गया है? तो ये एन रामचंद्रन नायर जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में बीसवें लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड का आयोजन किया गया है? तो ये बर्लिन जर्मनी में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजू भारतान का हाल ही में निधन हो गया है, वो एक जर्नलिस्ट पत्रकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड ने पहली 130 mm M46 तोपखाने बंदूक सारंग को 155 mm में अपग्रेड कर भारतीय सेना को सौंप दिया है। OFV का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये कोलकाता में स्थित है। जो मैंने दिसंबर वाला करंट कराया था उसमें भी आपको बताया था कि OFV का जो कार्यालय है, मुख्यालय है, वो कहाँ पे है? कोलकाता में है। तो आपको ये भी याद रखना है कि ये कितना इसका अपग्रेड हुआ है, 130 mm से 155 mm।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार चीन, म्यांमार और दक्षिण पूर्व एशियाई देशों में डिब्बा बंद खाद्य पदार्थों के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो ये मणिपुर ने किया है, ठीक है। मणिपुर की राज्य सरकार ने डिब्बा बंद चीजों पर प्रतिबंध लगा दिया है, खाने की चीजों पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which city art from waste museum has been opened? तो ये हुआ है गंजाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस टीम ने पंजाब को हराकर जूनियर राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता के लिए doctor B C Roy trophy Shillong के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में जीत ली है? तो ये जीता है मिजोरम ने, ठीक है, मिजोरम ने ये ट्रॉफी जीती है। किसको हरा के? पंजाब को हरा के मिजोरम ने ये ट्रॉफी जीत ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने गांव के मानचित्रण के लिए ड्रोन का उपयोग करने का निर्णय लिया है? तो ये मध्य प्रदेश सरकार ने। अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर 328 दिन बिताने के बाद क्रिस्टीना कोच अंतर अंतरिक्ष से सुरक्षित धरती पर लौट आई है। वह किस देश की है? यूएसए की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीआरडीओ ने रो, रोसोबोरोनेक्सपोर्ट रूस के साथ प्रौद्योगिकी विकास अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। तो डीआरडीओ का मुख्यालय दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा देश अपनी अगली जनसंख्या गणना में तीसरे जेंडर की भी गणना करेगा? तो ये नेपाल ने बोला है कि वो अब नेक्स्ट अपनी जो जनगणना करेगा उसमें जो थर्ड जेंडर होते हैं उनकी भी पॉपुलेशन काउंट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with which country India has signed agreement on jet engine technology development? तो ये साइन किया गया यूके के साथ। बेंगलुरु इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? बारहवां संस्करण। ग्यारहवां किसका था? लखनऊ में जो हुआ था डिफेंस एक्सपो का, डेफ एक्सपो का, ठीक है। बारहवां क्या है? बेंगलुरु इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का। नेक्स्ट है, भारतीय मूल के व्यक्ति का नाम क्या है जिसे शिकागो के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया? सामिया नसीम जी को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है, डिजिटल क्रेडिट स्टार्टअप पे सेंस का अधिग्रहण किसने किया है? तो ये पेयू ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने गरीब परिवारों के लिए मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना शुरू की है? तो ये हरियाणा गवर्नमेंट ने शुरू की है। आंध्र प्रदेश के जिले में मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी ने पहले दिशा पुलिस स्टेशन का उद्घाटन किया है, तो ये पूर्व गोदावरी में किया गया है। भाई ये आज ही के दिन 16 अक्टूबर को एक हमको लगता है फर्स्ट शिफ्ट में ये क्वेश्चन आया हुआ है कि दिशा जो एक स्कीम है, पुलिस स्टेशन है, ये किस राज्य ने शुरू किया है? तो इसका आंसर आंध्र प्रदेश बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक 10 फरवरी से 14 फरवरी 2020 तक वित्तीय साक्षरता सप्ताह का आयोजन किया है। इसका विषय क्या था? एमएसएमई इसका सब्जेक्ट था। नेक्स्ट है, किसको मिस्टिक कलिंगा साहित्य पुरस्कार मिला है? तो ये मिला हुआ है मनोज दास जी को। नेक्स्ट है, किस दिन विश्व दलहन दिवस मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 10 फरवरी को, 10 फरवरी को ये मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने फिलिप बार्टन को भारत में अपना उच्चायुक्त नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त किया है ब्रिटेन ने। नेक्स्ट है, who will continue as India's non playing Davis Cup captain? यह है रोहित राजपाल जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने एक सत्ताईस राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता गठबंधन के शुभारंभ की घोषणा की है, जो दुनिया भर में धार्मिक स्वतंत्रता की रक्षा और संरक्षण में एक सामूहिक दृष्टिकोण अपनाने की कोशिश करेगा? तो ये यूएसए ने की है। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने देश में अपनी पहली तरह का अपनी तरह का पहला glass floor suspension bridge design किया है? तो उत्तराखंड के ऋषिकेश में मनाया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, गोपाल बागले को किस देश में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया? श्रीलंका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनटी एनपीसीआई ने इंस्टेंट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म व्हाट्सएप को अपनी यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस सेवाओं को 10 मिलियन उपयोगकर्ताओं तक विस्तारित करने की अनुमति दी है। एनपीसीआई का मुख्यालय कहाँ है? तो ये मुख्यालय है मुंबई में। तो आपको ये चीज यहाँ पे याद रखनी है कि जो एनपीसीआई का जो एग्रीमेंट मतलब हुआ है, जो पार्टनरशिप हुई है, वो ही है व्हाट्सएप के साथ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसको जिंदल साउथ वेस्ट स्टील के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये भारतीय क्रिकेट टीम के जो खिलाड़ी हैं ऋषभ पंत जी, इनको नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास 2020 का पांचवा संस्करण यूनाइटेड किंगडम के सेलिसबरी मैदान में आयोजित किया गया। अभ्यास का क्या नाम है? अजय वॉरियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस दिन को राष्ट्रीय कृषि मुक्ति दिवस के रूप में मनाया जाता है? 10 फरवरी। 10 फरवरी को और कौन सा दिवस होता है? विश्व दलहन दिवस, ठीक है, पल्स डे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिन में महिलाओं और लड़कियों के अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है? 11 फरवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश जावड़ेकर जी ने नई दिल्ली में पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम पर एक बायोपिक का पहला लुक जारी किया है। कौन फिल्म में डॉक्टर का निभा रहे हैं? तो ये मोहम्मद अली जी निभा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने दक्षिण अफ्रीका में भारत को हराकर अंडर 19 आईसीसी विश्व कप जीता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि ये बांग्लादेश ने जीता है, वो भी इंडिया को हरा के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑर्मड डुप्लाटिस ने 20 फीट 2.2.9 इंच की छलांग के साथ पोल वॉल्ट वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिया है। वह किस देश के हैं? तो ये स्वीडन के खिलाड़ी हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has become the youngest girl in the world to summit Mount Aconcagua, the highest peak in South America and outside of Asia? तो ये है काम्या कार्तिकेयन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पी परमेश्वरन का हाल ही में निधन हो गया है, वो एक लेखक थे। गिरिराज किशोर जी का हाल ही में निधन हो गया है, ये एक उपन्यासकार थे या लेखक भी बोल सकते हैं इनको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में ई गवर्नेंस 2020 पर राष्ट्रीय सम्मेलन संपन्न हुआ है? तो ये हुआ है मुंबई में। नेक्स्ट है।
डांग थाई एनगोक थिन किस देश के उपराष्ट्रपति बने हैं? तो ये वियतनाम के उपराष्ट्रपति बने हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में B B I N M V A motor vehicle act, ठीक है, पर बांग्लादेश, भूटान, भारत और नेपाल की एक बैठक आयोजित की गई है? तो ये नई दिल्ली में आयोजित हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज को प्रोत्साहित करने के लिए किस राज्य सरकार द्वारा एमएसएमई के लिए बांगरा श्री नामक एक नई प्रोत्साहन योजना प्रस्तावित की गई है? तो ये की गई है पश्चिम बंगाल के द्वारा। जैसा कि नाम से ही क्लियर है, बांगाश्री, ठीक है, तो नाम से क्लियर है पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाय बागानों में आवास की समस्याओं को कम करने के लिए किस राज्य सरकार ने बागों के स्थायी निवासियों के लिए चा सुंदरी चा सुंदरी के रूप में नामित एक नई योजना प्रस्तावित की है? तो ये भी पश्चिम बंगाल ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने राज्य भर में हुक्का बार पर स्थायी प्रतिबंध लगाने का फैसला किया? तो ये छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस टीम ने भारतीय खेल प्राधिकरण को हराकर कोलम में दसवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2020 ए डिवीजन का खिताब जीता है? तो ये जीता है हरियाणा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज किस टीम को हराकर Ladakh scouts regimental centre red ने पहले पुरुष वर्ग Khelo India ice hockey tournament 2020 जीता है? तो ये आईटीबीपी को आईटीबीपी ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन द्वारा लाल रेम्मी को 2019 एफआईएच महिला rising star of the year के रूप में नामित किया गया है। यह किस राज्य की हैं? तो यह मिजोरम की हैं, ठीक है। आपको इनका नाम और इनका स्टेट दोनों ही याद रखना है। और ये किस किस अवार्ड के लिए नामित हुई है? Women's rising star of the year. Next question है, विवेक सागर प्रसाद को अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ वर्ष द्वारा वर्ष 2019 राइजिंग स्टार नामित किया है। देखिए वो वीमेंस में थी, ठीक है, जो मिजोरम की थी, और ये देखिए मेंस में है जो विवेक सागर प्रसाद है, मध्य प्रदेश के हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदित्य मेहता ने पंकज आडवाणी को हराकर पुणे में राष्ट्रीय स्नूकर चैंपियनशिप जीती है। भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि जहां पे भी स्नूकर का नाम आता है आप लोग तुरंत पंकज आडवाणी क्लिक करके चले आते हो। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, पंकज आडवाणी को हराकर आदित्य मेहता ने पुणे में राष्ट्रीय स्नूकर चैंपियनशिप 2020 जीती थी, और ये किस राज्य के हैं? ये महाराष्ट्र के हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which day is observed as world Unani day?
फरवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने रीडिंग मिशन लॉन्च किया है? तो हरियाणा। कौन सी राज्य सरकार कृषि उत्पाद को बढ़ावा देने के लिए किसान उत्पादक संगठन की स्थापना करेगी? ये करेगी अपनी गोवा गवर्नमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कंपनी ने 250 मिलियन डॉलर में एक आईटी सेवा प्रबंधन कंपनी सिम्प्लस का अधिग्रहण करेगी? ये करेगी इंफोसिस। नेक्स्ट है, ओपेरा स्टार मिरेला फ्रेनी हाल ही में निधन हो गया, वो किस देश की? इटली की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वकार हसन का हाल ही में निधन हो गया है, वह एक पाकिस्तानी क्रिकेटर थे। कौन सा शहर देश का ऐसा पहला शहर बन गया है जिसने किफायती आवास योजना के लिए ग्रीन बिल्डिंग सर्टिफिकेट प्राप्त किया है? तो ये राजकोट ने प्राप्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has inaugurated BIMSTEC disaster management exercise 2020 at the Ramchandi beach Puri Odisha? ये नित्यानंद रॉय जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में अमित शाह ने बिम्स्टेक राष्ट्रों के लिए ड्रग ट्रैफिकिंग के संयोजन पर सम्मेलन का उद्घाटन किया है? तो ये नई दिल्ली में किया गया है। नई दिल्ली में इसका उद्घाटन अमित शाह जी द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिन विश्व रेडियो दिवस के रूप में मनाया जाता है? तेरह फरवरी को विश्व रेडियो दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्सेलो रेबेलो सूसा किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो ये पुर्तगाल के बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मंत्रालय के उनकी ई गवर्नेंस पहल और ई ऑफिस को लागू करने के लिए सम्मानित किया गया है? मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, जिसे विदेश मंत्रालय बोलते हैं। किस देश के साथ कैबिनेट ने सतत मत्स्य पालन विकास के क्षेत्र में समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है? तो ये किस देश ने की है? आइसलैंड ने अप्रूव कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के साथ कैबिनेट ने दोहरे कराधान से बचने और राज्य चोरी रोकथाम के लिए समझौते में संशोधन करने वाले प्रोटोकॉल को मंजूरी दी है? तो ये श्रीलंका ने किया है। नेक्स्ट है, डीआरडीओ ने कितनी रेंज की strike range tactical ballistic missile Pranash विकसित करने की विकसित करना शुरू कर दिया है? तो इसकी जो रेंज रखी जाएगी वो 200 किलोमीटर के लिए इस पे वर्क किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में राष्ट्रीय जल सम्मेलन आयोजित किया गया? भोपाल में हुआ। किस दिन को राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस के रूप में मनाया जाता है? 12 फरवरी। किसे अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ द्वारा 2019 के लिए player of the year award से घोषित किया गया है? मनप्रीत सिंह जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रहवें वित्त आयोग रक्षा और आंतरिक सुरक्षा पर पांच सदस्यीय समूह का गठन किया गया है, इस समूह का प्रमुख कौन होगा? तो ये एन के सिंह जी। किस राज्य सरकार ने अंग, अंगनफो हुनबा कार्यक्रम शुरू किया है? तो ये मणिपुर ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the chairman and managing director of AI, मतलब एआई सही है, एयर इंडिया से बोलते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा अपने राजीव बंसल जी, राजीव बंसल जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who has been appointed by UK government as COP 26 president? तो ये है आलोक शर्मा जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेरी के पूर्व प्रमुख का क्या नाम है जिनकी अध्यक्षता में 2007 में संयुक्त राष्ट्र के जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल ने नोबेल पुरस्कार जीता का निधन हो गया है? तो ये आर के पचौरी जी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसको प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन द्वारा यूके के नए वित्त मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये ऋषि सुनक जी हैं। तो देखिए भारतीय मूल के हैं इसलिए ये भी इंपॉर्टेंट नेम है, ऋषि सुनक जी, या सुनक भी लोग बोलते हैं, तो आप ऋषि सुनक या सुनक कुछ भी करके याद कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who will be the new president of the Institute of Chartered Accounts for the year 2020-21? यह है अतुल कुमार गुप्ता जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिन सरोजनी नायडू के जन्मदिन को हर साल भारत के राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो 13 फरवरी। नेक्स्ट है, नंदू आर कुलकर्णी का हाल ही में निधन हो गया है, वह एक जर्नलिस्ट पत्रकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नई दिल्ली में प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? सुषमा स्वराज भवन कर दिया गया है, सुषमा स्वराज जी की याद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटेन के प्रिंस चार्ल्स ने भारत के लिए बच्चों के संरक्षण कोष की स्थापना की है, किसे इस फंड का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो पीवी सिंधु जो अपनी बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, इनको नियुक्त किया गया है ब्रांड एम्बेसडर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिसंबर 2020 तक किस तीसरी स्कॉर्पियन पनडुब्बी को भारतीय नौसेना में शामिल किया जाएगा? तो आईएनएस करंज। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has taken charges charge as the new director general of geological survey of India? तो ये देखिए उस टाइम तक, ठीक है, जिस टाइम तक ये क्वेश्चन मतलब February के अकॉर्डिंग, इसका आंसर एम श्रीधर बिल्कुल सही है, मॉन्टेरी श्रीधर। लेकिन अप्रैल 2020 में इनका स्थान, मतलब ये फिर रिटायर हो गए थे, तो इनका स्थान जो ले लिया है वो ले लिया है रंजीत रथ जी ने, रंजीत रथ। ठीक है, तो आपको देखो वैसे तो ये क्वेश्चन बहुत कम ही चांसेस है क्योंकि ये चेंजेस आ चुके हैं अपॉइंटमेंट पे, फिर भी आपको थोड़ा ध्यान देना है कि जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के जो डायरेक्टर जनरल है प्रेजेंट टाइम में है रंजीत रथ जी, बाकी जो February के अकॉर्डिंग है वो है एम श्रीधर जी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो अंतरराष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत का स्थान क्या है? चालीसवां स्थान है। किस देश ने अंतरराष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में शीर्ष स्थान पर रहा? तो वो यूएस रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशांत द्वीप शिखर सम्मेलन 2021 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? जापान। वसीम जाफर अर्जी में 12,000 रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं, ये महाराष्ट्र से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है एम आई एफ एफ 2020 में सर्वश्रेष्ठ।
ये golden conch award Barbara Page द्वारा निर्देशित Babaco tell me when I die को दिया गया है। यह किस देश की फिल्म है? यह ब्राजील की एक फिल्म है, ठीक है, डॉक्यूमेंट्री जो है ये ब्राजील की है। क्वेश्चन है, किस राज्य में राष्ट्रीय स्तर के भारत के सबसे बड़े ग्रामीण तकनीकी महोत्सव अंतःप्रज्ञा 2020 का आयोजन किया गया है? तो ये तेलंगाना में किया गया। किस देश के साथ भारत ने रक्षा, निवेश, परिवहन, बंदरगाहों, संस्कृति, औद्योगिक और बौद्धिक संपदा अधिकारों और योग सहित कई क्षेत्रों में सहयोग को बढ़ावा देने के लिए चौदह समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये पुर्तगाल ने किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने जल पर्यटन विकसित करने के लिए केरल के साथ साझेदारी की है? उड़ीसा ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गो एयर के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये Vinay Dubey ji, according to February 2020। अब कहीं करंट बात करें तो अगस्त 2020 में इसकी नई अपॉइंटमेंट हो चुकी है, जो कौशिक खोना जी को बनाया जा चुका है, ठीक है, कौशिक कौशिक खोना, ठीक है, तो इसको थोड़ा ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेंडेल रॉड्रिक्स का निधन हो गया है, वह कौन थे? फैशन डिजाइनर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शहर में महिला उद्यमियों के लिए राष्ट्रीय जैविक खाद्य महोत्सव की मेजबानी की गई है? नई दिल्ली में। किसको संयुक्त अरब अमीरात के क्रिकेट निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? रॉबिन सिंह जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में, किस देश ने घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों ई सिगरेट पर प्रतिबंध लगा दिया है? भारत ने। किस रूट पर भारतीय रेलवे ने तीसरी कॉरपोरेट यात्री ट्रेन काशी महाकाल एक्सप्रेस शुरू की है? तो ये वाराणसी से इंदौर के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान एनआईटी त्रिची तमिलनाडु ने SHG self help group उत्पादों के लिए एक मोबाइल ऐप विकसित किया है। उस ऐप का नाम क्या है? उस ऐप का नाम है तिरुमथी कार्ट, ये लिखा है तिरुमथी कार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने दुबई में गल्फ फूड 2020 के 25वें संस्करण में इंडिया पवेलियन का उद्घाटन किया? हरसिमरत कौर, हरसिमरत कौर बादल। नेक्स्ट, केजरीवाल लगातार तीसरी बार दिल्ली के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। लेफ्टिनेंट गवर्नर का क्या नाम है जिन्होंने ये शपथ दिलाई है? बेसिकली ये पूछ रहा है दिल्ली के गवर्नर कौन है, लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है, ठीक है, एलजी जिसे बोलते हैं, तो ये है अनिल बैजल जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने बीज बोने का त्योहार लुई नगाई नी मनाया है? तो ये मणिपुर में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बारह सौ चौवन करोड़ रुपए से अधिक मूल्य की पचास विकास परियोजनाओं का शुभारंभ किया है? तो ये वाराणसी में किया गया है। वाराणसी किस राज्य में आता है? उत्तर प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में पंडित दीनदयाल उपाध्याय मेमोरियल सेंटर राष्ट्र को समर्पित किया है? तो ये भी वाराणसी में ही, ठीक है, वाराणसी में ही बनाया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री ने किस शहर में पंडित दीनदयाल उपाध्याय की तिरसठ फीट प्रतिमा का अनावरण किया है? तो ये भी चंदौली, वही वाराणसी के पास में ही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय एथलीटों ने विश्व स्नोसो स्नोनो स्नोशो चैंपियनशिप में तीन पदक जीते हैं, यह किस देश में आयोजित किया गया था? यह जापान में आयोजित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ने 2020 ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है, वह किस राज्य? राजस्थान की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोशना चिनप्पा ने चेन्नई में महिला वर्ग में सतहत्तरवीं सीनियर नेशनल चैंपियनशिप स्क्वैश जीती है, वह किस राज्य की है? तमिलनाडु की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरुष वर्ग में सौरभ घोषाल ने सतहत्तरवीं चैंपियनशिप स्क्वैश जीता है, वह किस राज्य के हैं? पश्चिम बंगाल। देखो इनके राज्य जितने इंपॉर्टेंट जाए ना हो, लेकिन सतहत्तरवीं सीनियर नेशनल चैंपियनशिप महिला वर्ग में किसने जीता है? जोशना चिनप्पा ने। और पुरुष वर्ग में किसने जीता है? सौरभ घोषाल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की पुरुष टीम ने मनीला में बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता है? तो ये भारत ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसको इसरो की गठित वाणिज्यिक इकाई न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है? तो ये जी नारायण जी को को अध्यक्ष नामित किया गया। केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण कैट का अखिल भारतीय सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया? तो ये नई दिल्ली में हुआ है। किसे मोबाइल प्रीमियर लीग एमपीएल के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? विराट कोहली जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने उभरती प्रौद्योगिकियों में सहयोगी अनुसंधान का समर्थन करने के लिए भारत में चार मिलियन पाउंड लगभग सैंतीस करोड़ रुपए का इनोवेशन चैलेंज फंड लॉन्च किया है? तो ये यूके ने किया है। ये क्वेश्चन एक शिफ्ट में आ भी चुका है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, world leprosy day 2020 was observed on which day? तो ये 30 जनवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2000 योजना के तहत कितने नए हवाई अड्डे विकसित किए जाएंगे? तो 100। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने आई बॉक्स twenty four into seven स्वयं सेवा वितरण शुरू की है? आईसीआईसीआई बैंक ने शुरू किया है। किसे थाईलैंड में संयुक्त राष्ट्र के रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो गीता सभरवाल जी को लॉन्च को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के सर्वेक्षण के अनुसार बजट निर्माण में अपनाई जाने वाली सर्वोत्तम प्रथाओं के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर है? तो ये है असम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नितिन गडकरी ने खादी और ग्रामीण उद्योग आयोग और किस कंपनी की संयुक्त पहल के भाग के रूप में निर्मा निर्मित खादी कलाई घड़ियों का शुभारंभ किया है? तो ये टाइटन और ग्रामीण उद्योग के बीच में समझौता हुआ है, खादी ग्रामीण उद्योग के बीच में समझौता हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने एस आर पेंशन कनुका एक डोर स्टेप पेंशन वितरण योजना शुरू की है? तो ये जहां पे भी वाई एस आर दिख जाए ना, तुरंत आंख मूंद के आंध्र प्रदेश टिक कर देना। जहां पे भी वाई एस आर और आगे कोई योजना का नाम हो तुरंत आंध्र प्रदेश टिक कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की कोनेरू हम्पी ने यूएस में केन्स कप जीता है। तो इंपॉर्टेंट यही है कि केन्स कप किसने जीता है? भारत की कोनेरू हम्पी ने। ठीक है, ये किस राज्य की हैं? आंध्र प्रदेश की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश को अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने H F I H F I H junior विश्व कप 2021 के लिए मेजबान घोषित किया? तो ये भारत को मिली है मेजबानी इसकी। पंद्रहवें वित्त आयोग ने कृषि निर्यात पर एक उच्च स्तरीय विशेषज्ञ समूह का गठन करने का निर्णय लिया है। अध्यक्ष कौन है? तो ये संजीव पुरी जी इसके अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who who has presented India at the third high level global conference for achieving global goals 2030 in Stockholm? तो जो अपने परिवहन मंत्री हैं, ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर नितिन गडकरी जी ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Telangana has hosted the Bio Asia Summit 2020 in Hyderabad, what is the theme? Theme थी इसकी today for tomorrow. Next question है, in which city Prime Minister Narendra Modi inaugurated the 13 conference of parties on conservation of migratory species of wild animals? तो ये जो आयोजन हुआ था ये गांधीनगर गुजरात में हुआ था। अच्छा, गुजरात की कैपिटल क्या? अच्छा, जरा कमेंट करके जल्दी से बता दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम मोटेरा स्टेडियम का नाम बदलकर सरदार वल्लभ भाई पटेल स्टेडियम रखा गया है, जिसका उद्घाटन अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप द्वारा किया गया। ये किया किस शहर में है? तो ये अहमदाबाद में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने नादू नेदू नाउ और देन कार्यक्रम के पहले चरण का शुभारंभ किया है? तो ये आंध्र प्रदेश में शुरू हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की है, कांग्रेस नेता चौधरी खुर्शीद अहमद का हाल ही में निधन हो गया, वो किस राज्य के पूर्व मंत्री थे? हरियाणा के थे। किसको वर्ष 2019-20 के संबंध में डिजिटल परिवर्तन की सरकारी प्रक्रिया में उत्कृष्टता के लिए सिल्वर पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो ये ECI, election commission of India, ठीक है, इनको पुरस्कार दिया गया है, सिल्वर पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने नशीली दवाओं के खतरे का मुकाबला करने के लिए योद्धावू मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? तो ये केरल ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने पुलिस परफॉर्मेंस को मान्यता देने के लिए एक मासिक अप्रिशिएट और कमांड योजना शुरू की है? तो ये पंजाब पुलिस ने शुरू किया है अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के साथ भारत ने गुजरात के लोथल में राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर को संयुक्त रूप से विकसित करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो ये पुर्तगाल के साथ भारत ने हस्ताक्षर किए हैं अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंबई और पुणे के बीच भारत की पहली अंतर शहर इलेक्ट्रॉनिक बस सेवा किसने शुरू की है? नितिन गडकरी जी ने शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने यश भारती पुरस्कार को राज्य सांस्कृतिक पुरस्कार में बदलने का निर्णय लिया है? तो ये उत्तर प्रदेश में, जहां पे भी नाम बदले जा रहे हैं मोस्टली आंसर उसका उत्तर प्रदेश हो सकता है, ठीक है, हो सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने आधार सक्षम भुगतान प्रणाली लॉन्च की है? ये लॉन्च की है एयरटेल पेमेंट्स बैंक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने राज्य में पेड़ लगाने की प्रथा को प्रोत्साहित करने के लिए प्यार का पौधा अभियान शुरू किया है? तो यह बिहार राज्य सरकार ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएनएस जमुना ने किस देश में हाइड्रोग्राफिक सर्वेक्षण किया है? श्रीलंका में किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा दूरसंचार कंपनी एशिया में उभरते बाजारों में दूसरा सबसे मूल्यवान मोबाइल ऑपरेटर ग्रुप में उभरी है? भारती एयरटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंबाला एक वार्षिक भैंस दौड़ किस राज्य में आयोजित की जाती है? तो ये कर्नाटक में आयोजित की जाती है। कौन जलवायु परिवर्तन से लड़ने के लिए मदद के लिए 10 बिलियन खर्च करने करेगा? तो ये 10 बिलियन डॉलर खर्च करेंगे जेफ बेजोस, जो अमेजॉन के मालिक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय नौसेना के जहाज को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने प्रेसिडेंट्स कलर प्रदान किया है? तो ये दिया गया है आईएनएस शिवाजी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has who has become the first Indian to cross 50 million followers on Instagram? तो ये विराट कोहली इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indira Gandhi International Airport has become single use plastic free airport, it is located in which city? तो ये न्यू दिल्ली के एयरपोर्ट का नाम है Indira Gandhi International Airport. Next question है, with which Energy Efficiency Services Limited has signed a MOU for installation of 1000 public charging stations for electric vehicles? तो ये बीएसएनएल के साथ अभी समझौता हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Institute and Analysis has been renamed after whom? तो जो अपने पूर्व रक्षा मंत्री थे मनोहर पारिकर जी, उनके नाम से अब इसका नाम रख दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने राज्य के युवाओं को बढ़ावा देने और उनकी मदद के लिए दो योजनाएं मुख्यमंत्री अप्रेंटिसशिप प्रमोशन स्कीम और युवा उद्यमिता विकास अभियान युवा की घोषणा की है? तो ये उत्तर प्रदेश ने लॉन्च की हैं दो स्कीम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, national anti doping agency NADA जिसे बोलते हैं ने अमित दहिया पर चार साल के लिए प्रतिबंध लगा दिया है। यह किस खेल संबंधित है? ये जेवलिन थ्रो से संबंधित है। अच्छा, नाडा के ब्रांड एम्बेसडर की बात करें तो वो सुनील शेट्टी जी हैं, तो ये भी याद रखिएगा, ये शायद दिसंबर का करंट था, ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकप्रिय बंगाली फिल्म अभिनेता और तृणमूल कांग्रेस के पूर्व सांसद का क्या नाम है जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो ये तापस पाल जी थे जिनका February में निधन हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Laureus sporting moment of the year पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि ये अवार्ड मिला है सचिन तेंदुलकर जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Laureus world world sportsman of the year अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये Lewis Hamilton and Lionel Messi, दो लोग को ये अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिमोन बाइल्स ने Laureus Laureus World Sports Women of the Year पुरस्कार जीता है, वह किस देश की है? तो ये यूएसए की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप आयोजित हुई है? तो ये नई दिल्ली में आयोजित की गई थी। नेक्स्ट है, कौन सी भाषा दो हज़ार उन्नीस सौ पंद्रह मिलियन बोलने वालों के साथ दुनिया की तीसरे सबसे अधिक तीसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा बन गई है? तो ये हिंदी बन गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who inaugurated the Indian pavilion at seventieth Berlin International Film Festival in Germany? तो ये जो इंडिया की तरफ से पार्टिसिपेट किए थे वो एस जयशंकर जो अपने विदेश मंत्री हैं उन्होंने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूडीज इन्वेस्टर्स सर्विस ने 2020 के लिए भारत की जीडीपी विकास दर के अनुमान को 6.6 परसेंट से घटाकर 5.4 परसेंट कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका स्थित think tank World Population Review के अनुसार 2019 में ब्रिटेन और फ्रांस को पछाड़कर कौन सा देश दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा? तो ये भारत बन जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने 600 किलोमीटर के स्ट्राइक रेंज के साथ हवा में प्रक्षेपित क्रू मिसाइल राड सेकंड का सफल प्रक्षेपण किया है? तो ये पाकिस्तान ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश 2022 एशियाई फुटबॉल परिसंघ महिला एशियाई कप की मेजबानी करेगा? तो मेजबानी मिली है भारत को मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में टी बोर्ड ऑफ इंडिया ने रन फॉर इंडिया टी आयोजन कार्यक्रम का आयोजन किया? तो ये त्रिपुरा में अगरतला, त्रिपुरा की राजधानी अगरतला, वहां पे ये आयोजन संपन्न हुआ था। क्या नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिन अरुणाचल प्रदेश के चौंतीसवां स्थापना दिवस मनाया गया? तो ये 20 फरवरी को मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में अंडर सेवनटीन महिला फुटबॉल विश्व कप की मेजबानी होगी? तो देखिए इसके लिए पांच सिटी चुने गए थे इंडिया के, अहमदाबाद, भुवनेश्वर, गुवाहाटी, नवी मुंबई और कोलकाता। ठीक है, तो ये पांच सिटी हैं जो चुने गए थे। तो इसका आंसर उपरोक्त सभी हो जाएगा और कहीं कोलकाता भी होता तो वो भी इसमें शामिल हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the chairman of Pension Fund Regulatory and Development Authority? तो ये बने हैं सुप्रतिम बंदोपाध्याय। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा दिन प्रत्येक वर्ष विश्व सामाजिक न्याय दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये 20 फरवरी को मनाया जाता है। किस दिन मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस मनाया जाता है? 19 फरवरी को मनाया जाता है। किसने एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में ग्रीको रोमन श्रेणी में भारत के 27 साल के स्वर्ण पदक के सूखे को समाप्त कर दिया है? तो इस साल जो भारत को रोमन श्रेणी, ग्रीको रोमन श्रेणी में भी स्वर्ण पदक दिलाया है वो है सुनील कुमार जी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार द्वारा किसानों की आय बढ़ाने के लिए समृद्ध कृषि नीति 2020 प्रस्तावित की गई है? तो ये उड़ीसा सरकार ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने एमएसएमई ऋण की सुविधा के लिए एसबीआई के साथ भागीदारी की है? तो गुजरात ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of veteran Kannada actor who has passed away recently? तो ये उस टाइम जो जिनकी डेथ हुई थी वो थी किशोरी बल्लाल जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महान महिला निधन हो गया वो देश की थी, यूएसए की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशरफ गनी किस देश के राष्ट्रपति? तो ये बने हैं अफगानिस्तान के। किस देश ने बैरी ओ फ्रेल को भारत के लिए अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया है? तो ये ऑस्ट्रेलिया ने नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ ने एशियाई फुटबॉल परिसंघ की grass root charter bronze level सदस्यता प्राप्त की है। AIFF का मुख्यालय कहाँ है? तो ये नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which mission has been launched by government to make the country self-reliant in oil seed production? तो तिलहन वाला मिशन लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिन हर साल अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है, जिसे मदर लैंग्वेज डे बोलते हैं? 21 फरवरी को। किसने लगातार तीसरी बार ES की महिला sport person of the year का अवार्ड जीता है? तो पीवी सिंधु जी ने जीता है। कौन एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले केवल दूसरी भारतीय महिला बनी है? तो ये बनी है दिव्या काकरान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन राज्य सरकार बाल श्रम और तस्करी को रोकने के लिए नेहरू बाल संस्थान कोष की स्थापना करेगी? राजस्थान सरकार करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में भारत बंगला पर्यटन उत्सव आयोजित किया गया? तो ये अगरतला त्रिपुरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने 19 फरवरी को अपना 70वां राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस मनाया है? नेपाल ने। किस देश ने फेसेनहाइम परमाणु रिएक्टर बंद करने का फैसला लिया है? तो ये जो न्यूक्लियर रिएक्टर है ये फ्रांस का है, तो इसको बंद करने का फैसला भी फ्रांस सरकार ने लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with four prime ministers my PMO journey is written by which person? तो ये हैं जरनैल सिंह जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व इस्पात संघ के आंकड़ों के अनुसार कौन सा देश कच्चे इस्पात का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक बन गया है? तो ये भारत बन गया है। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। विश्व इस्पात संघ के आंकड़ों के अनुसार भारत दूसरे स्थान पर आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए अपॉइंटमेंट के दो क्वेश्चन देखिए जो लगातार हैं, ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, देख लेते हैं कौन से हैं। Who has been selected as the new central vigilance commissioner, जिसे बोलते हैं केंद्रीय सतर्कता आयुक्त, तो ये बने हैं संजय कोठरी कोठारी जी। और नेक्स्ट है chief information commissioner in the central information commission, जिसे बोलते हैं केंद्रीय सूचना आयोग के मुख्य चुनाव आयुक्त, तो ये बने हैं अपने विमल जुल्का जी। ठीक है, नेक्स्ट है प्रज्ञान ओझा ने सभी अभी रिटायरमेंट ले लिया था, तो किस खेल संबंधित है? क्रिकेट के हैं प्रज्ञान ओझा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने थल सेना भवन की आधारशिला रखी है? तो ये दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में केंद्रीय जहाज रानी राज्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने देश के पहले फ्लोटिंग जेटी का उद्घाटन किया है? तो ये गोवा में किया था इन्होंने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेल मंत्रालय किस रूट पर तेजस एक्सप्रेस शुरू करने पर सहमत हो गया? देहरादून से, सॉरी दिल्ली है। एफ ए टी एफ जिसे फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स बोलते हैं, has decided which country to continue in grey list. तो ये पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में ही रखा है, शुक्र मनाइए ब्लैक लिस्ट में नहीं डाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as advisers to prime minister Narendra Modi. तो ये बने हैं, दो लोग हैं, अमरजीत सिन्हा और भास्कर खुलबे। तो ये बोथ वन एंड टू इसका आंसर सही हो जाएगा। कौन सी राज्य सरकार पूरे राज्य की सभी मंडियों और चीनी मिलों में अटल किसान मजदूर कैंटीन खोलेगी? तो ये हरियाणा गवर्नमेंट ने इसका फैसला लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which city Harsimrat Kaur Badal and Smriti Irani jointly inaugurated national organic food festival. तो ये नई दिल्ली में इनॉग्रेट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के साथ भारत ने भारतीय मूल के स्टेट श्रमिकों के लिए वृक्षारोपण स्कूलों में बुनियादी ढांचे के उन्नयन के लिए एक समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किया है? तो ये है श्रीलंका के साथ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नई दिल्ली में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है, वह किस राज्य के हैं? देखिए हरियाणा राज्य के हैं। तो यहाँ देखिए राज्य इतना इंपॉर्टेंट जाए ना भी हो, लेकिन आपको याद रखना है जो एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप प्रतियोगिता हुई थी उसमें किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो ये रवि दहिया जी ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने नवाचार के लिए E Y entrepreneur of the year award for innovation जीता है? तो ये जीता है किरण मजुमदार शॉ ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के साथ भारत ने बौद्धिक संपदा अधिकारों पर एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो ये यूएस ने किया है। आपको अच्छे से याद होगा जो बौद्धिक संपदा वाली इंटरनेशनल जो रिपोर्ट थी, सॉरी, उसमें यूएस फर्स्ट रैंक पे भी था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो Ross Taylor has become the first player in the cricketing world to play 100 matches in all three formats of the game. He is from which country? ये न्यूजीलैंड के खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में चित्रा भारती फिल्म महोत्सव आयोजित किया गया? तो ये अहमदाबाद में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में किस शहर में नीति आयोग ने सतत विकास लक्ष्य सम्मेलन 2020 पूर्वोत्तर राज्यों की भागीदारी सहयोग और विकास सम्मेलन का आयोजन किया? तो ये हुआ था गुवाहाटी असम में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएम किसान योजना ने 24 फरवरी 2020 को एक वर्ष पूरे कर लिए हैं। पीएम नरेंद्र मोदी ने किस शहर से यह योजना शुरू की थी? तो ये गोरखपुर उत्तर प्रदेश से यह योजना शुरू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने नई दिल्ली में अंतर्राष्ट्रीय न्यायिक सम्मेलन का उद्घाटन किया? तो ये नरेंद्र मोदी जी ने किया था, पीएम जो है अपने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदार पटेल स्टेडियम ने नमस्ते ट्रंप इवेंट की मेजबानी की, यह किस शहर में स्थित है? अहमदाबाद गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने S E R B वीमेन एक्सीलेंस अवार्ड 2020 जीता है? तो ये जीता है नीति कुमार जी ने, ये डॉक्टर हैं, डॉक्टर नीति कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र समर्थित रिपोर्ट के अनुसार भारत को स्थिरता सूचकांक में और उत्कर्ष सूचकांक में किस स्थान पर रखा गया है? तो जो भारत की स्थिरता सूचकांक है उसमें सतहत्तरवें स्थान पर और जो उत्कर्ष सूचकांक है उसमें एक सौ इकतीसवें स्थान पे रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी रू अर्बन मिशन की के शुभारंभ की चौथी वर्षगांठ कब मनाई गई है? तो 21 फरवरी 2020 को मनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कितने वर्षों की अवधि के लिए भारत के 22वें विधि आयोग को मंजूरी दी है? तो तीन वर्ष के लिए, जिसे बोलते हैं लॉ कमीशन ऑफ इंडिया, तो तीन वर्ष के लिए इसकी मंजूरी देती है, बाईसवां है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के जेके पूर्व विधायक मेजर कृष्णा मोहनी का हाल ही में निधन हो गया है? तो ये हैं पूर्व के हिमाचल प्रदेश के एमएलए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक चटर्जी का हाल ही में निधन हो गया, वो किस खेल से? फुटबॉल के थे। वीएल दत्त का हाल ही में निधन हो गया, वो किस पूर्व संगठन के अध्यक्ष थे? मतलब किस संगठन के पूर्व अध्यक्ष थे? फिकी के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस परेड 2020 के लिए तीन सेवाओं में से कौन सी टुकड़ी को सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दल चुना गया है? तो ये भारतीय वायुसेना को चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साउथ सूडान रीक मचर ने पहले उपराष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है। तो दक्षिण सूडान, वही साउथ सूडान की कैपिटल क्या है? तो ये कैपिटल है जुबा। जुबा से ज्यादा आपको ये ध्यान रखना है कि पहले उपराष्ट्रपति पद की नियुक्ति हुई है तो ये कौन है? तो ये है रीक मचर जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने जगन्नाथ योजना शुरू की है? आंध्र प्रदेश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य केंद्र शासित प्रदेश खेलो इंडिया विंटर गेम्स मेजबानी करेगा? लद्दाख। 2022 में कौन सा शहर कॉमनवेल्थ तीरंदाजी और शूटिंग चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? तो चंडीगढ़ में होंगे। बाकी जितने गेम्स हैं, ठीक है, बाकी जितने भी गेम्स हैं जो कॉमनवेल्थ में होते हैं वो सब होंगे ग्रेट ब्रिटेन में, ठीक है, ग्रेट ब्रिटेन के वो भी बर, बर्मिंघम में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी ने यूसुफ अब्दुल रहीम अल बकूसी को सात साल के लिए क्रिकेट के सभी रूपों में सभी प्रारूपों से प्रतिबंधित कर दिया है। वह किस देश के हैं? तो ये ओमान के खिलाड़ी हैं, ओमान के खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अचंता शरथ कमल और जी साथियान ने ITTF world tour Hungary open में रजत पदक जीता है। तो आईटीटीएफ का मुख्यालय लुशाने, वही लोजेन जो लिखा है स्विट्जरलैंड में है, लुशाने वैसे बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in chess India's 13 year old grand master D Gukesh has won the thirty fourth Cannes Open Cannes Open, it was held in which country? तो ये फ्रांस में हुआ था। जीता किसने है? डी गुकेश ने, इंडिया के जो तेरहवें ग्रैंड मास्टर, तेरह वर्षीय ग्रैंड मास्टर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के लिए नाबार्ड ने ग्रामीण क्षेत्रों में बुनियादी ढांचों को बढ़ावा देने के लिए चार सौ दशमलव छह चार करोड़ रुपए की राशि की मंजूरी दी है? तो ये जम्मू कश्मीर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य केंद्र शासित प्रदेश आदिवासी प्रथाओं और उनकी कला संस्कृति भाषाओं को बढ़ावा देने के लिए जनजातीय अनुसंधान संस्थान की स्थापना करेगा? जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच मंत्री स्तरीय आयोग का सोलहवां सत्र आयोजित किया गया? नई दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तटीय आपदा जोखिम न्यूनीकरण और लचीलापन 2020 पर पहला राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने लेह लद्दाख में पहले खेलो इंडिया शीतकालीन खेलों का उद्घाटन किया है? किरण रिजिजू ने। ठीक है, ये कौन है? खेल मंत्री हैं वर्तमान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाणिज्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार संयुक्त राज्य अमेरिका चीन को पीछे छोड़कर भारत का शीर्ष व्यापारिक साझेदार बन गया है। वित्तीय वर्ष 2018-19 के दौरान भारत और भारत और अमेरिका के बीच द्विपक्षीय व्यापार कितना था? तो ये था 88 बिलियन डॉलर। वैसे एग्जैक्ट फिगर की बात करें तो 87.95 बिलियन डॉलर रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य देश का पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसने एकीकृत पंजीकरण कार्ड और उत्तर प्रदेश के बाद दूसरा राज्य जिसने एकीकृत ड्राइविंग लाइसेंस शुरू किया है? तो ये शुरू किया है मध्य प्रदेश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश को पूरे भारत में हर साल केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस के रूप में मनाया जाता है? 24 फरवरी को। नेक्स्ट है, मोहम्मद होस्नी मुबारक का हाल ही में निधन हो गया, वह किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? मिस्र, इजिप्ट के पूर्व राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना और यूनाइटेड किंगडम की रॉयल एयरफोर्स ने संयुक्त रूप से वायुसेना स्टेशन हिंडन में युद्धाभ्यास के पांचवें संस्करण की शुरुआत की है। युद्धाभ्यास का नाम है इंद्रधनुष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में mega event raise 2020 responsible AI for social empowerment 2020 आयोजित होगा? तो ये होगा नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने टॉप क्रॉप्स टमाटर, प्याज, आलू की कीमतों की निगरानी के लिए market intelligence and early warning system web portal launch किया है? तो ये किया है हरसिमरत कौर सिंह बादल, हरसिमरत कौर बादल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिन राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है? तो ये 28 फरवरी। और विषय क्या था इस बार? Women in science. Next question है, <clears throat> मंत्रिमंडलीय समिति में ने राष्ट्रीय तकनीकी कपड़ा मिशन, राष्ट्रीय तकनीकी कपड़ा मिशन के निर्माण को स्वीकृति दे दी है। कुल परिव्यय परिव्यय क्या है? तो यह है 1480 करोड़ रुपए इसके लिए अलॉट किए गए हैं। नेक्स्ट है, पांच बार की ग्रैंड स्लैम विजेता मारिया शारापोवा ने टेनिस से संन्यास लेने की घोषणा की है। या किस देश की खिलाड़ी थी? रूस की थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, U Win Myint is the president of which country? तो ये म्यांमार के बनाए गए हैं। नेक्स्ट है, किस शहर में सांस्कृतिक मेले वसंतोत्सव का उद्घाटन किया गया है? गांधीनगर, गुजरात में। नेक्स्ट है, जीएसएल श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र के दूसरे लॉन्च पैड से जियो इमर्जिंग सैटेलाइट लॉन्च करेगा। सैटेलाइट का नाम क्या है? तो ये नाम रखा गया है G I S T G sat one. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई ने आरबीआई ने किस बैंक को अपने शाखा नेटवर्क का विस्तार करने की अनुमति दे दी है? तो ये बंधन बैंक को मिल गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के साथ भारत ने बुनियादी ढांचे, ऊर्जा, संचार और स्वास्थ्य संबंधित 10 समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो म्यांमार के साथ। किस शहर में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने HAL परिसर में नए हल्के लड़ाकू हेलीकॉप्टर उत्पाद हैंगर का उद्घाटन किया है? तो यह बैंगलोर में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में छठा तटरक्षक बल अपतटीय गश्ती पोत वज्र लॉन्च किया गया है? चेन्नई में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में पूर्वी आंचलिक परिषद में बिहार, झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल राज्य शामिल हैं कि 24वीं बैठक आयोजित की जाएगी? तो ये भुवनेश्वर में आयोजित की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीबीएसई ने छात्रों की सुविधा के लिए परीक्षा केंद्र के बारे में जानकारी के लिए सीबीएसई ECL ऐप जारी किया है। तो सीबीएसई का मुख्यालय नई दिल्ली में है और साथ ही साथ सीबीएसई ECL ऐप किसने लॉन्च किया है? तो सीबीएसई ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छा सीबीएसई का फुल फॉर्म क्या होता है? आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जल्दी से बता देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे ट्रांस यूनियन सिबिल ने अपना नया प्रबंधक और मुख्य कार्यकारी नियुक्त किया है? तो ये राजेश कुमार जी की नियुक्ति हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, national hydro electric power corporation ने किसको अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया है? अभय कुमार सिंह जी को। किसको फ्रांस के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? जावेद अशरफ जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी और गांधीवादी का क्या नाम है जिनका हाल ही में निधन हो गया? सुधाकर चतुर्वेदी जी का उस टाइम निधन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of famous NASA mathematician who has passed away recently? तो ये थी कैथरीन जॉनसन। ठीक है, कैथरीन जॉनसन एक मैथमेटिशियन थी नासा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक के साथ माइक्रोसॉफ्ट ने नौकरी पाने के में मदद के लिए विकलांग लोग को प्रशिक्षित करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो ये एसबीआई ने किया है माइक्रोसॉफ्ट के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में लोसार त्योहार मनाया जाता है? तो ये हिमाचल प्रदेश में मनाया जाता है लोसार त्योहार। और लोसार त्योहार की हम आपको एक खास बात बता दें, जो तिब्बती नववर्ष होता है उसके उपलक्ष्य में भी लोसार त्योहार मनाया जाता है। ठीक है, मतलब कि जब तिब्बती नववर्ष होता है लोसार त्योहार सेम डे पे मनाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has retained the top spot for the third year running in the Hurun Global Rich List 2020? तो ये जेफ बेजोस इस बार फिर टॉप कर दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के अनुसार वित्त वर्ष 2019-20 की तीसरी तिमाही में भारत की सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी की वृद्धि दर कितनी रही? तो 4.7%। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been.
MD and CEO of IndusInd Bank, तो ये हैं सुमंत कथपालिया। देखिए बहुत से लोगों को अभी भी मेरे को लगता है डाउट होगा, या हो सकता है ना भी हो, देखो मेरे को काफ़ी टाइम तक डाउट रहा था, इसलिए मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो I N S D U I N D U S और उसके बाद जो ये आई जैसा बना होता है आई डी, तो ये देखो पहली बात तो देखो ये एल नहीं है, ठीक है, बहुत लोग इसको इंडसलैंड बैंक पढ़ते हैं, ठीक है, तो ये एल नहीं है, ये आई है, ठीक है, यहाँ पे ये कैपिटल लेटर से इन्होंने लिख रखा है, तो ये चीज़ हो सकता है आप लोग को पता हो तो अच्छी बात है, ना पता हो तो आप लोग के लिए एक नई चीज़ हो जाएगी ज्ञानवर्धन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, S Shettar has passed away recently, he was the historian. Next question है, which state assembly will start giving best MLA award, तो ये स्टार्ट कर रही है गुजरात गवर्नमेंट, ठीक है, तो गुजरात का बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, who laid the foundation stone for the Bundelkhand expressway at Chitrakoot in Uttar Pradesh, तो ये था नरेंद्र मोदी जी ने, जो अपने प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने इस की मतलब उद्घाटन क्या बोलते हैं, स्टोन रखा था, लेड स्टोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फाउंडेशन स्टोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state which state and UT has been elected by NITI Aayog for the first pilot project among all states and UTs on sustainable development goals, तो ये जम्मू कश्मीर को अभी चुना गया है। नेक्स्ट है, किसको दिल्ली पुलिस आयुक्त का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है, तो ये दिया गया है एस एन श्रीवास्तव जी को। नेक्स्ट है, अपतटीय गश्ती पोत आई जी सी आई सी जी एस वरद को किस शहर में जहाज रानी राज्य मंत्री मनसुख मंडाविया द्वारा कमीशन किया गया है, तो ये किया गया है चेन्नई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने नई दिल्ली में ग्यारहवें राष्ट्रीय कृषि विज्ञान केंद्र सम्मेलन का उद्घाटन किया है, तो ये नरेंद्र सिंह तोमर जी। देखो भाई लोग, ये मैंने आपको कवर करा दिया है February का, ऑलमोस्ट जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं मैंने सब कवर करा दिए यहाँ पे, तो जितनी जल्दी जल्दी हो सके आप वीडियो देख लेना, 1.5 में मन करे 1.5 में देख लेना, लेकिन एटलीस्ट केवल एक बार सुन लेना यार, केवल सुनते सुनते आपको काफ़ी सारे क्वेश्चन एकदम क्लियर हो जाएंगे, इतना तो हो जाएगा कि आप टिक मार्क एकदम सही ऑप्शन में करके आओगे, ठीक है। तो देखो कहीं वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, ठीक है, और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करना यार, जितने भी तुम्हारे दोस्तों का भी पेपर बचा हो, आप तक वीडियो पहुंच गया हो, आपका पेपर हो चुका हो, तो एटलीस्ट दोस्तों के पास तक पहुंचा देना जिनका भी एग्ज़ाम बाकी है। बाकी कोई भी आपका डाउट हो तो देखो मेरा इंस्टाग्राम पे अकाउंट है Competitive World 2020 नाम से, ठीक है, जो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखिए मैं डाल देता हूँ, आप वहाँ पे मैसेज करके कोई भी डाउट पूछ सकते हो, या कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कोई भी डाउट वगैरह हो आप पूछ सकते हो। बस बाकी आपसे बस इतनी सी रिक्वेस्ट रहती है कि दोस्तों के साथ शेयर किया करो, और सब्सक्राइब करने के लिए ज़रूर बोल दिया करो दोस्तों से यार, कुछ भी नया नोटिफिकेशन आता है एग्जाम से रिलेटेड या कोई भी बेस्ट कंटेंट रहता है यार किसी भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो सब कुछ प्रोवाइड हो जाएगा। बस अभी स्टार्टिंग है तो आप सबकी ज़रूरत है, तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, सब्सक्राइब करवाओ चैनल को, ठीक है, और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दिया करो, वरना हमारे वीडियोस आते रहेंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा। चलिए अब नेक्स्ट वीडियो तक के लिए आप लोग से विदा लेते हैं, फिर से मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में।